दोस्तों, आज हम देखेंगे कि कैसे आप अपना क्रेडिट कार्ड में जो अमाउंट आपका पड़ा हुआ है उसको कैसे आप अपनी बैंक अकाउंट में या अपनी दोस्त या अपनी वाइफ, ब्रदर, सिस्टर किसी की भी बैंक अकाउंट में कैसे आराम से दो मिनट के अंदर सेंड कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपके पास अपना Phonepay होना चाहिए, जो कि आपके मोबाइल के अंदर रजिस्टर्ड होना चाहिए और वर्किंग हालत में होना चाहिए। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल के अंदर अपना Phonepay ओपन करोगे, वहाँ पे आपको होम पेज कुछ इस तरह जैसे कि स्क्रीन पे दिख रहा है ऐसे ही दिखेगा आपको। दोस्तों यहाँ पे होम स्क्रीन पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे Phonepay की तरफ से। आज हम उन ऑप्शंस के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपनी क्रेडिट कार्ड के अंदर जो भी लिमिट्स है उसको कैसे आप बिना शॉपिंग किए हुए, बिना कोई टिकट बुकिंग किए हुए सीधा उसको कैश अमाउंट में कैसे कन्वर्ट कराओगे, कैसे आप अपनी बैंक अकाउंट के अंदर उसको अवेल करोगे। तो ये बहुत सिंपल सी मेथड है दोस्तों, ये नया इंट्रोड्यूस हुआ है Phonepay की तरफ से। नीचे आपको लेफ्ट साइड में न्यू करके लिखा हुआ है रेंट पेमेंट, वहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे कर रखा हूँ रेंट पेमेंट में काफ़ी बार कर लिया हूँ दोस्तों, कम से कम बीस पच्चीस हज़ार मैंने यहाँ पे मेरे क्रेडिट कार्ड से मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करवाया था। लेकिन आपको कोई भी नया अकाउंट में पैसा भेजने के लिए आपको ऐड न्यू करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले रेंट अमाउंट आप कितना अपनी CreditCard se Account main Send करना चाहते हो, यहाँ पे आपको सबसे पहले अमाउंट एंटर करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों जो लिमिटेशंस हैं यहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा ही आपको सेंड करना पड़ेगा, क्योंकि जो आ, सबसे कम से कम जो लिमिटेशन है यहाँ पे हज़ार से नीचे आप सेंड नहीं कर सकते हो। तो कम से कम हज़ार से ऊपर ही आप सेंड करोगे तभी ये प्रोसेस हो पाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे रेंट अमाउंट मैंने ट्वेंटी नहीं, मैं यहाँ पे आ, आज के लिए फाइव भेजना चाहता हूँ, आपको बस दिखाना है मुझे। यहाँ पे लिख के आ रहा है दोस्तों मिनिमम अमाउंट जो है थाउजेंड से ज़्यादा होना चाहिए। यहाँ पे प्रॉपर्टी का जो नेम है यहाँ पे आप एंटर कर सकते हो और नीचे आप सेव एज पे आप ऑफिस या होम पे सेव कर सकते हो ताकि आप सिंगल क्लिक पे ही आपका ट्रांसफ़र हो जाए, बार बार ये सारी डिटेल्स आपको देना ना पड़े। तो यहाँ पे फिर दोबारा आपको लैंडलॉर्ड्स नेम पूछा जा रहा है, आप जिस अकाउंट के ऊपर आप पैसा भेजना चाहते हो उसका नाम यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर सेकंड पे जो है वो ऑप्शनल है और थर्ड पे आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स मांगा जा रहा है। आप जैसे ऐड बैंक करोगे तो आपकी Phonepay के अंदर अगर वो ऑलरेडी ऐड है तो वहाँ से आप उसको ले सकते हो, अदरवाइज़ नीचे चेंज बैंक अकाउंट करके वहाँ पे भी आप अपनी बैंक की जो डिटेल्स है यहाँ पे एंटर कर सकते हो। नेक्स्ट आप यहाँ पे यूपीआई पेमेंट मेथड भी चूज़ कर सकते हो, या आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है आप किस तरह से किस मोड ऑफ पेमेंट से इसको आप ट्रांजेक्शन करना चाहते हो। देखिए दोस्तों यहाँ पे जैसे प्रोसीड टू पेमेंट करते हो यहाँ पे सारा डिटेल्स आपको दिखाई दे जाता है दोबारा। यहाँ पे मेरा ऑलरेडी कार्ड्स यहाँ पे ऐड है, जो कि मेरा क्रेडिट कार्ड दो यहाँ पे मैं ऑलरेडी ऐड कर रखा हूँ क्योंकि मैं इसको यूज़ करता रहता हूँ। और आपको नई कार्ड अगर ऐड करना है यहाँ पे यूज़ अनदर कार्ड भी कर सकते हो, जहाँ पे आपका कार्ड नंबर और कार्ड नेम और expiry date then C V V number वगैरह देने के बाद आप इसको प्रोसीड कर सकते हो। मैं यहाँ पे ऑलरेडी ऐड कर रखा हूँ इसलिए मैं जस्ट सी वी वी नंबर दे के इसको प्रोसीड कर रहा हूँ।
और दोस्तों यहाँ पे आप देखे होंगे कि सिक्सटी फाइव रुपीज़ ज़्यादा लग रहा है। दोस्तों ये Phonepay की तरफ से ट्रांजैक्शन चार्जेस हैं। दोस्तों ये सबसे कम है मेरे हिसाब से, क्योंकि पेटीएम वगैरह से अगर करोगे तो आपको वहाँ पे ज़्यादा पे करना पड़ता है, क्रेडिट से भी ज़्यादा पे करना पड़ता है पर थाउजेंड। लेकिन यहाँ पे फाइव थाउजेंड पे सिक्सटी फाइव रुपीज़ Phonepay की तरफ से ट्रांजैक्शन चार्जेस लिया जाता है। दोस्तों देखिए दोस्तों यहाँ पे your rent payment of five zero six five is successful, it may take up to one और two working days to update your payment in your landlord's record. दोस्तों यहाँ पे एक दो दिन तो नहीं लगता, मैं बार बार करता रहता हूँ, ये एक दो घंटे या दो चार घंटे में ही आपको क्रेडिट हो जाता है तुरंत ही। तो दोस्तों ये था एक बहुत सिंपल और बहुत बेहतरीन हेल्पफुल मेथड, जो जैसे कि आपके पास क्रेडिट कार्ड होते हुए भी आपको कुछ कैश की ज़रूरत है, आप चाहते हो आपको इंस्टेंटली कहीं से कैश मिल जाए, तो आप इस तरीके से किसी के पास जाना नहीं पड़ेगा आपको लोन के लिए, आप अपना जो भी बड़ा या छोटा काम उसको निकाल सकते हो। तो दोस्तों यहाँ तक था एक छोटा सा INFORMATIVE वीडियो। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। Please subscribe my channel and click the bell icon for quick updates. मैं ऐसे छोटे छोटे INFORMATIVE वीडियो बना के लाता रहता हूँ। Thanks for watching, love you all.